नमस्कार दोस्तों, द Dynamic Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो आइए आज हम पिछले क्लास को कंटिन्यू करते हैं। पिछले क्लास में हमने एनटीपीसी का सीरीज स्टार्ट किया था और मैंने बोला था कि एक एक करके आपको सीरीज को मैं आगे बढ़ाते जाऊंगा। आप भी कॉन्सेप्चुअली इसको अच्छे से ध्यान से बार बार देखते रहिए, याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये पार्ट सेकेंड है। कुछ फेमस पर्सनालिटीज, फीमेल पर्सनालिटीज को आज हम देख लेते हैं। तो पिछले क्लास में हम शायद तकरीबन 20 या 25 को डिस्कस किए थे और आज भी हम उतना ही नंबर डिस्कस कर लेते हैं। और इस बार मैंने लैंग्वेज के फॉर्म में नहीं लिखा, इधर मैंने क्योंकि ये बार बार इसमें ये लिखना है फर्स्ट वुमेन, फर्स्ट वुमेन, तो इधर है फर्स्ट अचीवमेंट, मतलब इधर है अचीवमेंट, उन्होंने क्या किया, ठीक है, और इधर है नाम। तो इससे आपको बस पता लगा लेना है कि हम किसके बारे में और किस डिपार्टमेंट के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। ओके, सो फर्स्ट जो है हमारा, फर्स्ट मैं बात करूं तो फर्स्ट वुमेन, अब देखो यहाँ पे ये चीज़ नोन होना चाहिए कि मैं बार बार फर्स्ट वुमेन नहीं बोलूँगा। यदि मैं मिस वर्ल्ड बोल रहा हूँ तो सिर्फ मैं यहाँ पे वुमेन का ही बात करूँगा, जैसे वुमेन प्रेसिडेंट, मिस यूनिवर्स, ठीक है। तो फर्स्ट वुमेन ही मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ। तो फर्स्ट वुमेन मिस वर्ल्ड कौन बनी? बहुत लोग समझते हैं ऐश्वर्या राय, लेकिन नहीं, फर्स्ट जो थी वो थी रीता फारिया। रीता फारिया, और ये बाद में फिर डॉक्टरेट की डिग्री ली, ये फिजिशियन बनी, तो इसलिए इनके आगे डॉक्टर लगता है। ये एक फिजिशियन भी हैं और मिस वर्ल्ड भी हैं। इनको आ, कई ऑफर थे बॉलीवुड से जब मिस वर्ल्ड बनी, बट इन्होंने अपने करियर को डॉक्टरेट में देखा और इन्होंने फिजिशियन बनी, ठीक है। तो ये दो दो चीज़ हैं, डॉक्टर भी हैं और मिस वर्ल्ड भी हैं, ये आपको ध्यान रखना। और ये मुंबई से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इंडियन वुमेन भारत रत्न। भारत रत्न किनको मिला इंडियन वुमेन? तो इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी को सबसे पहले भारत रत्न मिला वुमेन में। वुमेन प्रेसिडेंट प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनी फर्स्ट राष्ट्रपति। ये ट्वेल्थ नंबर की राष्ट्रपति थी और ये सात से बारह वाले सेशन में कांग्रेस की सरकार जब थी, सात से बारह, दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह, ठीक है। मिस यूनिवर्स, मिस यूनिवर्स कौन बनी? आप all you known, Sushmita Sen, actress Sushmita Sen. Deputy director general of W H O, deputy director, first women to deputy director general of W H O, World Health Organization, World Health Organization. और ये कौन बनी? Doctor Soumya Swaminathan. Doctor Soumya Swaminathan कौन है? एम एस स्वामीनाथन की बेटी हैं। एम एस स्वामीनाथन जो हैं ये ग्रीन रेवोल्यूशन, ग्रीन रेवोल्यूशन के जनक माने जाते हैं, उनकी ये बेटी हैं और ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं।
नेक्स्ट बात करें हम scientist selected fellow as a Royal Society. कौन पहली महिला जिनको लंदन के रॉयल सोसाइटी में जगह मिला, वो थी गगनदीप कंग, गगनदीप कंग। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जब हम बात करें एम्पुटी स्केल एवरेस्ट, मतलब फर्स्ट वुमेन जो एम्पुटी, एम्पुटी क्या होता है, जिनके ना तो हा, हाथ होते हैं और ना ही लेग पैर होते हैं, ठीक है। इनके साथ एक हादसा हुआ था, कुछ गुंडे बदमाशों ने ट्रेन से इन्हें फेंक दिया था, तो इन्हें उसकी वजह से हाथ काटने पड़े थे। सो बट इन्होंने हिम्मत नहीं हारा। तो इनके बहादुरी के बारे में और जानने के लिए आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, इनसे आप इंस्पायर्ड हो सकते हैं। ये सेवन टाइम, ये एक स्पोर्ट्स प्लेयर हैं और ये सेवन टाइम वॉलीबॉल विजेता रहे हैं और ये एवरेस्ट की भी चढ़ाई करे हैं। तो यदि आपको क्वेश्चन ये आता है कि वो फर्स्ट वुमेन जो जिनका हाथ और पैर नहीं होने के बावजूद भी एवरेस्ट पे चढ़ाई की, उनका नाम है अरुणिमा सिन्हा। आप इनके बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए सर्च कर सकते हैं, Arunima Sinha. Okay, seven continent scale seven continental peak, seven continent मतलब जो हमारा सात कॉन्टिनेंट है उनमें जो सबसे हाईएस्ट पीक है उनको, उन पे चढ़ाई चढ़ाई करने वाले प्रेमलता अग्रवाल, प्रेमलता अग्रवाल। सेवन कॉन्टिनेंटल पीक में जैसे माउंट एवरेस्ट, माउंट किलिमंजारो, तो ये सब है, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात करें हम to win an Olympic silver medal. Olympic में पहली महिला जो सिल्वर मेडल लेकर आई वो PV Sindhu, PV Sindhu. Okay, PV Sindhu के बाद फिर अब बात करें हम तो reach Antarctica, first women to reach Antarctica वो है Mahel Moose, Mahel Moose. First women lieutenant general, lieutenant general कौन बनी? पुनीता अरोड़ा, पुनीता अरोड़ा, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करें हम तो नेक्स्ट है chair chairman of UPSC, Union Public Service Commission के फर्स्ट चेयरमैन वुमेन में कौन बनी थी? तो रोजे मिलन वैथवे, रोजे मिलन वैथवे, ये आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। ओके, अब आते हैं आगे कि मर्चेंट नेवी में सबसे पहले कैप्टन कौन बनी है। एक तो देखिए नेवी कैप्टन मैं पिछले बार बताया था और ये मर्चेंट वाला है, ठीक है। एक जो गवर्नमेंट बॉडी होता है नेवी का और एक मर्चेंट वाला होता है, दोनों में अलग अलग है। तो ये आपको मर्चेंट नेवी का ध्यान रखना है, राधिका मेनन, राधिका मेनन। फिर आते हैं हम कुछ फेमस पॉलिटिशियन की बात कर लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट मैं बात करूं यूनियन फॉरेन मिनिस्टर पोस्ट, विदेश मंत्री कौन बनी फर्स्ट वुमेन, तो वो थी सुषमा स्वराज, ठीक है। Union minister, first women union minister में मतलब केंद्र में सबसे पहले मिनिस्टर वुमेन में कौन बनी, तो वो थी राजकुमारी अमृत कौर। उस टाइम पे जब सबसे पहले कैबिनेट बना था तो वो पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने थे, तो उन्हीं का मिनिस्टर, तो इनका कैबिनेट, तो इसमें सबसे पहले सबसे पहली बनी थी Rajkumari Amrit Kaur, very very important, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ यहीं से उठाया जाता है, आपको जो जनरल क्वेश्चन होता है वो आपको आने का चांस कम होता है।
तो और ये क्या बनी थी? हेल्थ मिनिस्टर, ये हेल्थ मिनिस्टर बनी थी, ये भी ध्यान रखना है, हेल्थ मिनिस्टर। फिर हम बात करते हैं chief minister of state, first women जो स्टेट का चीफ मिनिस्टर बनी, पूरे जितने भी स्टेट थे उस टाइम पे, ठीक है, उसमें सबसे पहले बनी थी सु, सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी, और ये यूपी की बनी थी, यूपी की, ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करें हम, ये तो आपको पता ही होगा कि फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर कौन बनी थी, रेलवे मिनिस्टर वुमेन में, तो वो ममता बनर्जी, जो अभी बंगाल का सीएम भी है, ठीक है। फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा कौन बनी थी? First speaker of Lok Sabha Meira Kumar, Meira Kumar. Prime minister कौन बनी थी आपको याद होगा, इंदिरा गांधी, ठीक है। और इन, इनके पिता, ये किनकी बेटी हैं? जवाहरलाल नेहरू की बेटी थी। फर्स्ट देखिए, first women finance minister of state government in India, किसी भी स्टेट में फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर कौन, कौन बनी थी महिला में? डॉक्टर उपिंदरजीत कौर, उपिंदरजीत कौर पंजाब की हैं, ठीक है। अब आते हैं ये fully blind IFS officer, IFS मैं इंडियन फॉरेन सर्विस की बात कर रहा हूँ, फुल्ली ब्लाइंड, ठीक है, वो थी बेन, बेनो, बेनोजेफिन एनल, और ये एक डिप्लोमेट हैं, ये एक डिप्लोमेट थी, तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि फर्स्ट ब्लाइंड आईएएस ऑफिसर, तो वो हो जाएंगी प्रांजल पाटिल, प्रांजल पाटिल, ये भी हमें इस, इनका भी जीवनी पढ़ा, बहुत इंस्पायर, इंस्पायर्ड इनका बायोग्राफी है, आप भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम ओलंपिक पे, individual medal women at Olympic, Olympic में इंडिविजुअल में, एंड, एक तो होता है, दो टाइप के खेल होते हैं, एक तो जैसे ग्रुप में खेला जाता है, एक इंडिविजुअल। तो इंडिविजुअल में पहली वुमेन जो ओलंपिक में मेडल लाने वाली वो थी कर्णम मालेश्वरी, कर्णम मालेश्वरी, और ये भार तोलन करती हैं, वेट लिफ्टिंग, भार तोलन, ओके। अब आते हैं नेक्स्ट हम air vice marshal, air vice marshal कौन बनी फर्स्ट वुमेन में? पद्मा, पद्मावती बंदोपाध्याय, पद्मावती बंदोपाध्याय, ये भी आपको ध्यान रखना है। हाई कोर्ट जज, नेक्स्ट है हमारा हाई कोर्ट, फर्स्ट वुमेन जो हाई कोर्ट में जज बनी वो अना चंडी, अना चंडी। अब यहीं पे आज फर्स्ट हाई कोर्ट सीजीआई पूछा जाए तो वो अलग होगा, क्योंकि ये जज थी, सीजीआई अलग होता है, चीफ जस्टिस ऑफ, ठीक है, तो वो थी लीला सेठ, लीला सेठ, ये आपको ध्यान रखना है। आ, आ, अब नेक्स्ट है हमारा chess grand master, first women जो आ, चेस ग्रैंड मास्टर बनी थी वो थी कोनेरू हम्पी, कोनेरू हम्पी। नेक्स्ट जो है वो बात करें हम गोबी डेजर्ट को क्रॉस करने वाली, पैदल चलकर क्रॉस की थी, इनका नाम था सुचेता काडेंतकर, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर आप बात करते हैं IAS officer in independent India, independent स्वतंत्र भारत में फर्स्ट वुमेन, वुमेन जो आईएएस ऑफिसर बनी थी वो अन्ना राजम मल्होत्रा, अन्ना राजम मल्होत्रा ये बनी थी। लेकिन क्वेश्चन ये आता है यदि कि इंडियन आईएएस ऑफिसर जो ब्रिटिश इंडिया में बनी थी तो वो ईसा बसंत जोशी, ईसा बसंत जोशी। नेक्स्ट, अशोक चक्र पाने वाली फर्स्ट महिला कौन बनी? वो थी नीरजा भानोत, रीजा नीरजा भानोत। ये काफ़ी इन पे फिल्म भी बना था जिसमें रोल की थी आ, सोनम कपूर, ठीक है। तो आप इस फिल्म को ज़रूर देखे होंगे। तो अशोक चक्र मैं यहाँ बता दूं कि पीस टाइम में, ठीक है, गैलेंट्री अवार्ड में पीस टाइम की बात करें हम तो पीस टाइम में सबसे ऊंचा पुरस्कार होता है अशोक चक्र, और जब वॉर होता है, युद्ध होता है, उस टाइम पे होता है परमवीर चक्र, परमवीर चक्र सबसे हाईएस्ट, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर अब आते हैं रामोन मैग्सेसे अवार्ड, फर्स्ट महिला कौन थी जिन्होंने ये जीता था? तो वो थी Mother Teresa, Mother Teresa, Mother Teresa. उसके बाद फर्स्ट वुमेन जो नोबेल प्राइज जीती तो मदर टेरेसा। अब देखो मदर टेरेसा वैसे तो ये मैसेडोनिया की थी, लेकिन इनका जन्म जो हुआ था मैसेडोनिया में हुआ था, लेकिन ये बाद में इंडियन नेचुरलाइज सिटीजनशिप ले ली थी, इसलिए हम इंडियन वुमेन में ही इनको मानते हैं और पढ़ते हैं। तो फर्स्ट वुमेन में जो नोबेल प्राइज लेने वाली थी वो मदर टेरेसा। अब आप बात करते हैं हम यूनियन, आप बता यहाँ से आप एक क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताइए कि रामोन मैग्सेसे पुरस्कार कौन देता है, कहाँ कौन सी कंट्री देता है इसको रामोन मैग्सेसे पुरस्कार, और फिलहाल में अभी किसको मिला था लास्ट ईयर, ये भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। नोबेल प्राइज हमने बात कर ली। अब आते हैं यूनाइटेड नेशन में सिविल पुलिस एडवाइजर कौन बनी है? Kiran Bedi. Swim to cross English Channel, English Channel मतलब कोई ये कोई चैनल नहीं है यहाँ पे, ये एक स्ट्रेट है, ठीक है, एक पास है जहाँ से जो कि इंग्लैंड को और फ्रांस को जुदा करता है, ठीक है, या जुदा करता है या आप बोल बोल सकते हो कि इन दोनों को जोड़ता है, मिलाता है, ठीक है। तो इसको क्रॉस करने वाली आरती साहा ये बनी है, ठीक है। अब एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लास्ट है इस सेशन का, तो हम बात कर लेते हैं इंडियन गोल्फर टू पार्टिसिपेट, वो गोल्फर जो जिन्होंने एशियन यूथ गेम में भी पार्टिसिपेट किया, यूथ ओलंपिक गेम में भी, और नॉर्मल वाले ओलंपिक में भी, और एशियन गेम में भी, और ओलंपिक 2016 जो रियो डी जेनेरियो में हुआ था ब्राज़ील के शहर, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। तो इनका नाम है Aditi Ashok, very very important, Aditi Ashok, ये ध्यान रखना है आपको, Aditi Ashok. So thank you for watching Dynamic Education दोस्तों, और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। आप तब तक इंतजार कीजिए मेरे नेक्स्ट वीडियो का, और नेक्स्ट वीडियो में हम आ, और भी देखेंगे, कुछ महिलाएं होंगे जो इम्पोर्टेंट हम कवर करेंगे, और फिर हम इस इसी के जैसा मेल का लेकर आएंगे। सो तब तक बने रहिए Dynamic Education के साथ, और यदि मेरा वीडियो पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो आपको पता है चैनल को लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है।